का मौका है इस वक्त हम सबके लिए।
देखिए, हमें जो जानकारी मिल रही है कि एक एक करके करीबन चार की संख्या में जो वर्कर्स को निकाला जाएगा, उसमें से एक और दो को पहले निकाल लिया गया है। वी जो स्ट्रेचर है जिसमें व्हील लगा हुआ है उसको दोबारा अंदर भेजा गया है। एन डी आर एफ और एस डी आर एफ के जवान अंदर मौजूद हैं और कॉन्फिडेंस बिल्डअप करते हुए उन्होंने उस पाइप के जरिए, जो आठ सौ एम एम की पाइप है यानी बत्तीस इंची की पाइप है, उसके जरिए उनको पुश कर रहे हैं ताकि वो उसके ऊपर बैठकर उन्हें क्रॉल ना करना पड़े। सत्रह दिन से वो अंदर फंसे हुए थे, इसीलिए उनको आसानी से बाहर लाया जा सके और इसकी पूरी तैयारी के साथ अब उनको निकाला जा रहा है। औपचारिक तौर पर जनरल वी के सिंह और पुष्कर सिंह धामी अंदर मौजूद हैं। जो यहां पर एम्बुलेंसेज है उनको स्टैंड बाय पर रखा गया है। अंदर जो एम्बुलेंसेज है वो अब एक एक करके बाहर निकलेगी। परिवार के लोगों को बुला लिया गया है और हलचल तेज हो गई है। एक और तस्वीर हम आपको दिखाएं, यहां पर जो इस समय की स्थिति है, जहां पर जो वर्कर्स अंदर मौजूद थे उनको निकाल लिया गया है। तो यहां पे चारों तरफ अब जो एम्बुलेंसेज है उनको अलर्ट पे रखते हुए उन सभी एम्बुलेंसेज को कहा गया है कि अब जल्द से जल्द आपको अंदर ले जाया जाएगा और उसके साथ साथ आप सभी वर्कर्स को लेकर सीधा यहां से चिन्याली सौर जाएं। ये अभी का बड़ा update है और इसीलिए पूरी तैयारी कर ली गई है। आप इधर देखें, मैं अपने कैमरा पर्सन राजेंद्र को कहूंगा कि वो दिखाएं, आपको तस्वीरें दिखाएं, जहां एक बड़ा update टनल के अंदर से है तो वहीं दूसरा update इस समय बाहर से है, जहां पर सभी वर्कर्स एक साथ जब यहां से निकलेंगे तो उनकी गाड़ियां जो एम्बुलेंसेज हैं वो उसी एम्बुलेंस के जरिए वो यहां से आगे की तरफ सीधा चिन्याली सौर के हॉस्पिटल जाएंगे। इसीलिए पूरी तैयारी की गई है, एम्बुलेंस तैयार है। और आप वो देखें, यहां से जो बाकी का सामान है, जो फर्स्ट एड का और इक्विपमेंट है वो लेकर जाया जा रहा है। उसके साथ साथ ये तैयारी की जा रही है और ये पूरी तैयारी के साथ ही कोशिश है कि जल्द से जल्द उनको सुरक्षित बाहर निकाला जाए। जो संख्या है उसमें हमें बताया गया कि दो के लगभग जो इस समय वर्कर्स हैं उनको बाहर निकाल लिया गया है। उसके अलावा बाकियों की तैयारी की जा रही है और चार चार की संख्या में उनको पहले फर्स्ट एड दिया जाएगा और उसी बीच जो एन डी आर एफ के जवान हैं वो अंदर जाकर देखकर उनको निकालने का ये काम करेंगे। तो यही इस समय की तैयारी है और इस तैयारी के साथ यहां पर अब पूरा जो ऑपरेशन है वो अपने आखिरी लेग पर है, जहां पर ये सब कर लिया गया है। एक बार फिर से मैं कैमरा पर्सन राजेंद्र को कहूंगा कि वो आपको दिखाएं। ये देखिए तस्वीरें, चारों तरफ यहां पे एम्बुलेंसेस हैं, उनको अलर्ट पे, जैसा हमने बताया कि उनको अलर्ट पे रखा गया है, उनको कहा गया है कि आप पूरी तरीके से अलर्ट मोड पर रहें और किसी भी वक्त आपको अंदर लेकर जाना होगा और अंदर जो वर्कर्स हैं वो यहां पर मौजूद हैं। ये देखिए, ये जो तस्वीरें हैं वो साफ दिखाई देती हैं। यहां पर चारों तरफ जो एम्बुलेंसेज हैं उनके पैरामेडिक्स की टीम, डॉक्टर्स की टीम, एक्सपर्ट्स की टीम, चारों तरफ आपको यहां पर एम्बुलेंस दिखाई देगी। ये बड़ा update है क्योंकि दो वर्कर्स को निकाल लिया गया है, सुरक्षित निकाला गया है, उसके अलावा तीसरे को निकालने की तैयारी है। और ये एक बड़ा update है जिसके सत्रह दिन से जो इकतालीस जिंदगियां अंदर थी उनको सकुशल और सुरक्षित निकाला जा रहा है। पहली एम्बुलेंस अब निकलते हुए दिखाई दे रही है और यहां पर इसके अंदर अभी वर्कर्स हैं या नहीं ये औपचारिक तौर पर अभी बताया नहीं गया है, लेकिन फर्स्ट एम्बुलेंस क्योंकि पैरामेडिकल जो टीम है वो अंदर देख रही है। यहां पर चारों तरफ आपको एम्बुलेंसेस दिखाई देगी, पहली एम्बुलेंस, दूसरी एम्बुलेंस, तीसरी, चौथी, पांचवी, छठी, सातवीं, आठवीं।
बिल्कुल मनीष, देखिए तस्वीरें हम देख रहे हैं, पहली एम्बुलेंस यहां से मूव होती हुई नजर आ रही है, यानी ये सुखद संकेत है, आप इसे कह सकते हैं। ये वो सुखद तस्वीर है जिसका इंतजार सत्रह दिन से पूरा देश कर रहा था। जो मजदूर फंसे हुए थे अंदर, जो सत्रह दिन से जंग लड़ रहे थे अपनी जिंदगी की, वो जंग अब जीत चुके हैं। जो जानकारी मिल रही है उसके मुताबिक दो मजदूरों को अभी तक बाहर निकाला गया है और ये एम्बुलेंस मूवमेंट करती हुई नजर आ रही है। तो आप अंदाजा लगा सकते हैं कि ये एम्बुलेंस मूवमेंट क्यों कर रही होगी। ये एम्बुलेंस अगर टनल से निकल रही है तो इसका मतलब यह है कि इसके अंदर वो वर्कर्स हो सकते हैं जिन्हें टनल से बाहर निकाला गया है। तो वो ऑपरेशन जिसे सबसे मुश्किल ऑपरेशन माना जा रहा था, वो रेस्क्यू ऑपरेशन जो देश का सबसे बड़ा रेस्क्यू ऑपरेशन बन चुका था, वो रेस्क्यू ऑपरेशन अब खत्म हो रहा है। उसकी सुखद तस्वीरें अब पूरे देश के सामने आ रही हैं। दो मजदूरों को बाहर निकाल लिया गया है और एक एक करके ये संख्या बढ़ती जाएगी। अगले आधे घंटे में सभी मजदूरों को बाहर निकालने का जो दावा है वो किया जा रहा है। एम्बुलेंस आप देखिए और इस एम्बुलेंस के पास आप हलचल देखिए एन डी आर एफ और एस डी आर एफ की। हर एक एम्बुलेंस को बिल्कुल जो टनल का गेट है या जो टनल में घुसने की जगह है, जो एंट्री पॉइंट है, वहां पर तैनात किया गया है। और जैसे जैसे मजदूरों को निकाला जा रहा है वैसे वैसे इन एम्बुलेंस की जो एक्टिवनेस है या जो इन एम्बुलेंस का मूवमेंट है वो आप बढ़ते हुए देख सकते हैं। ये एम्बुलेंस जो बीते सत्रह दिन से खड़ी हुई थी, ये एम्बुलेंस जिन्हें जिस काम के लिए लाया गया था वो काम करती हुई नजर आ रही है। देखिए एम्बुलेंस, इसके ठीक पीछे एक और गाड़ी आपको नजर आ रही होगी जो पीछे बैक होते हुए टनल की तरफ बढ़ रही है। ये खुशखबरी पूरे देश के सामने आ चुकी है और खुशखबरी ये है कि मजदूरों को बाहर निकालने का काम शुरू हो चुका है। मनीष, संख्या बढ़ी मजदूरों की या नहीं अभी?
देखिए जो एन डी आर एफ के ऑफिशियल्स अंदर मौजूद हैं, सेकंड इन कमांड जो हैं इस पूरे ऑपरेशन के वो हैं अमित बदानी। उन्होंने इस ऑपरेशन को बहुत बारीकी से देखा। एन डी आर एफ और एस डी आर एफ, एस डी आर एफ में मणिकांत झा जो कि एस डी आर एफ के कमांडेंट हैं वो अंदर मौजूद हैं। General V K Singh, Pushkar Singh Dhami, secretary transport, सभी इसको मॉनिटर कर रहे थे। लेकिन आज वो सुखद समय है जब एक एक करके अब वर्कर्स बाहर निकल रहे हैं। दो की संख्या की औपचारिक पुष्टि हमें कर दी गई है, तीसरे को निकालने का काम जारी है और इससे पहले कि तीसरा बाहर निकले उनके सारे पैरामीटर्स चेक किए जाएं। यहां पर आप लंबी कतारों में एम्बुलेंसेस को पूरे अलर्ट मोड पर देख रही हैं गौनिका, और इससे के साथ साथ ये बिल्कुल तय कर दिया गया है कि अब कुछ ही पल में ये सारी जो एम्बुलेंसेज हैं एक एक करके ये अंदर जाएंगी। यहां पर चारों तरफ आपको जयघोष सुनाई देगा, यहां के स्थानीय देवता की पुकार सुनाई देगी और साथ में जो तकनीक के साथ इस समय भारतीय सेना, N D R F, S D R F, H I D C L, N H I D C L, R V N L, S J V N L ने मिलकर जो इस पूरे ऑपरेशन को अंजाम दिया है प्रधानमंत्री कार्यालय के नेतृत्व में।
जिंदाबाद जिंदाबाद, पुष्कर धामी जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद, पुष्कर।